नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि Zix MR tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, Zix MR tablet को कैसे लेना चाहिए और Zix MR tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि Zix MR tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। Zix MR एक ब्रांड नेम है। Zix MR tablet के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। Zix MR tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन aceclofenac और थियोकोल्चिकोसाइड होता है। aceclofenac शरीर में दर्द और सूजन को कम करता है और थियोकोल्चिकोसाइड शरीर की मांसपेशियों को रिलैक्स करता है और शरीर की मांसपेशियों की जकड़न और मांसपेशियों की ऐंठन को कम करता है। Zix MR tablet का उपयोग मांसपेशियों के दर्द के इलाज में किया जाता है, जैसे कमर में दर्द होने पर, गर्दन में दर्द होने पर, पैरों व हाथों की मांसपेशियों में दर्द होने पर Zix MR tablet का उपयोग किया जाता है। Zix MR tablet शरीर की मांसपेशियों की ऐंठन, मांसपेशियों की जकड़न और मांसपेशियों के दर्द से राहत दिलाती है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में Zix MR tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में Zix MR tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे बदहजमी होना, पेट में दर्द होना, पेट में जलन होना, कब्ज होना, उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, त्वचा पर खुजली होना, त्वचा पर रैशेस होना, भूख कम होना, दस्त होना और लिवर एंजाइम बढ़ सकते हैं। ज़्यादा लंबे समय तक Zix MR tablet को लेने से किडनी व लिवर डैमेज हो सकते हैं और शरीर में खून की कमी हो सकती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि Zix MR tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। Zix MR tablet को खाना खाने के बाद लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज़्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर Zix MR tablet को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं और पाँच दिन तक लगातार लेने की सलाह दे सकते हैं। Zix MR tablet को लगातार सात दिन से अधिक लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। Zix MR tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको Zix MR tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि Zix MR tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। 16 साल से कम उम्र के बच्चों को Zix MR tablet को देना रिकमेंडेड नहीं है। Zix MR tablet की वजह से दस्त होने पर Zix MR tablet को डॉक्टर से सलाह लेकर तुरंत ही बंद कर देना चाहिए। पेट में अल्सर होने पर, पेट या आंतों में ब्लीडिंग की समस्या होने पर, किडनी, लिवर या दिल से संबंधित कोई गंभीर बीमारी होने पर Zix MR टैबलेट को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना Zix MR टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। Zix MR टैबलेट मां के गर्भ में पल रहे बच्चे को नुकसान पहुंचा सकती है और स्तनपान करा रही महिलाओं में Zix MR टैबलेट मां के दूध के जरिए बच्चे तक पहुंच सकती है और दूध पीने वाले बच्चे में साइड इफेक्ट्स पैदा कर सकती है। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Zix MR टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित व रिकमेंडेड नहीं है। video को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको video पसंद आया तो प्लीज video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Zix MR टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।